दोस्तों बात करें तो जो Asus है ना वो अपना ROG phone का फिफ्थ वर्जन लॉन्च करने वाली है। उसकी लॉन्च डेट इंडिया की आज रिलीज कर दी है 10 मार्च को चार बज के पंद्रह पी एम, या कहीं से मुहूर्त वगैरह कुछ निकलवाया होगा, लेकिन हाँ सवा चार बजे वो लॉन्च करने वाले हैं 10 मार्च को। पता है क्या बात है, ये इंडिया का पहला Snapdragon eight eight eight, Snapdragon eight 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 वाला फ़ोन होने वाला है। और हाँ एक और बात पता चली है, इसका जो लॉन्च है वो शायद कैरी कर दे। कैरी का एक लाइव वीडियो डाला इन्होंने, मतलब कोलैबोरेशन तो करते ही रहते हैं। और अच्छी बात यह कि शायद कैरीज लाइव चैनल जो है इनका, वहाँ पे उनको शायद आपको सबसे पहली अनबॉक्सिंग देखने को मिल जाए। काफ़ी अमेजिंग चीज़ है। लेकिन हाँ 4 को स्किप करके 5 पे आ चुके हैं, लिक्विड कूलिंग, स्पेशल एसेसरीज और पीछे की तरफ काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। और हाँ वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट कंफर्म करके बता सकता हूँ एमोलेड के साथ। हाँ लेकिन इसके अंदर आपको हेडफोन जैक देखने को नहीं मिलेगा, दो टाइप सी पोर्ट देखने को मिलेंगे। फिफ्टी फिफ्टी फाइव थाउजेंड कीमत देखने वाली बातें क्या रहती है, और ये भी देखने वाली बात है कि लोग इसे लेंगे, क्योंकि जहाँ तक मैंने देखा है पबजी बैन होने के बाद लोगों का गेमिंग के ऊपर से थोड़ा सा मतलब जो रहता है ना वो ध्यान वगैरह जो डिस्ट्रैक्ट होते हैं वो तो हो ही गए थे। लेकिन जो चीज़ मेरे को लगती है कि पचास हज़ार रुपये के लिए गेम खेलने के लिए फ़ोन लेना कोई समझदारी नहीं है। मतलब अगर अच्छी स्पेसिफिकेशन चाहिए तो आप ले सकते हैं, लेकिन पचास हज़ार रुपये फ़ोन सिर्फ गेम खेलने के लिए, मतलब मेरे हिसाब से अगर Asus को कोई अच्छा गेमिंग फ़ोन निकालना है इंडिया के लिए, बीस हज़ार रुपये से कम में गेमिंग फ़ोन निकाल लो, क्योंकि हर कोई है ना बीस हज़ार से कम में फ़ोन लेता है, वो एक स्वीट स्पॉट रहता है यहाँ पे। खैर यहाँ पे आपको Asus का ROG phone देखने को मिलेगा, देखते हैं जब आएगा तो हम इसके बारे में और बात कर लेंगे, ठीक है। और इसके साथ ही बात करते हैं OnePlus 9। अब नाइन, 9 Pro के बारे में बात नहीं करने वाला, यहाँ पे मैं 9E के बारे में बात करने वाला हूँ। अब आपने सही सुना, OnePlus 9 का लाइट 9E हमने सुना था और इसकी स्पेसिफिकेशन कुछ सरफेस हो चुकी है। एक वेबसाइट है टेक मैकेनिक्स, टेक मैनियक्स, उन्हों, उनकी तरफ से एक लीक इन्फॉर्मेशन आई है और देख के पता चल रहा है कि इसके अंदर आपको Snapdragon 690 देखने को मिलेगा, Snapdragon 690। ये Nord N ten five G में देखने को मिला था लगभग, मतलब यूएस में लॉन्च हुआ था, तीन सौ डॉलर या के आसपास उसकी कीमत थी शायद। पता नहीं यार क्या लोग कर रहे हैं, मतलब बहुत अजीब चीज़ है। Snapdragon 690 के साथ OnePlus 9E है, मतलब OnePlus 9E या 9 Lite के साथ हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे 870 डे, समझ में भी आता है 865 डे, 870 डे, ये अच्छी चीज़ रहती। 690 समझ में नहीं आ रहा। जब मार्केट में हमारे पास सात सौ पचास जी, सेवन सिक्सटी एट जी जैसे काफ़ी कमाल के प्रोसेसर है, Snapdragon 865 के भी लॉन्च होने वाले और Snapdragon 870 ऑलरेडी मौजूद है, फिर इसका क्या मतलब होता है? क्या कोई नॉर्ड का कोई फ़ोन हो सकता है? कुछ भी हो सकती है कहानी। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आने वाला है इसके अंदर, 6.5 इंच की full H D plus display, sixty four megapixel का प्राइमरी रियर कैमरा, पाँच हज़ार M H battery, eight G B RAM, one twenty eight G B. देखने सुनने में तो किसी रियलमी फ़ोन की स्पेसिफिकेशन लगती है, लेकिन हाँ फिलहाल के समय में कहानी है। अब देखते हैं क्या वन प्लस का ये फ़ोन सच में इंडिया में आता है, क्या इसी स्पेसिफिकेशन के साथ आते हैं, फिर इंडिया में OnePlus 9 Pro और 9 ही देखने को मिलते हैं। वैसे वन प्लस वाले स्मार्ट है, शायद अगर एस टैप का अगर वो फ़ोन निकाल लेंगे और महंगा रखेंगे तो शायद इंडिया में कभी उसे लॉन्च ना करे। इंडिया में अगर उन्हें कोई फ़ोन लॉन्च करना है ना, थोड़ा सा घुमा फिरा के कुछ अलग तरीके से वो लॉन्च कर सकते हैं। तो खैर ये एक बात हो जाती है यहाँ पे।
इसी के साथ ही बात करें तो जो Redmi Note 10 series है, अब जो Redmi Note 10 है, अब उसके बारे में क्या बताऊं आप लोगों को। Redmi Note 10 series obviously ये कंफर्म हो गया कि सब में स्नैपड्रैगन का processor होने वाला, 100% उन्होंने बात कंफर्म कर दी है। लेकिन यहाँ पे एक बात यह है कि आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा। आज सुबह Redmi Note 10 का बॉक्स भी लीक कर दिया हमारे अभिषेक यादव भाई ने, तो मैंने देखा। अब मेरे हिसाब से मैंने अपने वीडियो में बात करी, अगर आपने मेरे Main Channel पे देखा होगा कि मेरी इन्फॉर्मेशन कुछ अलग है और कॉन्ट्रडिक्शन हो रहा है यहाँ पे। अब वो ये है कि मेरे को जो पता चला था कि Snapdragon 678 और एमोलेड डिस्प्ले, मतलब 678 और AMOLED display combination Redmi Note 10 Pro में आएगा और Redmi Note 10 में सात सौ seven thirty two G I P S L C D one twenty hertz होगा। यहाँ पे कहानी वो अलग हो गई। Redmi Note 10 के अंदर होने वाला है 678 AMOLED display, 48 megapixel का quad camera. Redmi Note 10 Pro में लग रहा है 732G का processor, 120 हर्ट्ज का IPS LCD display और Redmi Note 10 Pro Max में 5G, 768G, 120 हर्ट्ज का IPS LCD display और डाउट अभी तक बना हुआ है 108 मेगापिक्सल के कैमरा के ऊपर। अब देखने वाली बात होगी क्या चीज़ें सही रहती है, क्या चीज़ें गलत होती है, देखते आने वाले टाइम में क्या रहता है। लेकिन फिलहाल के समय जो कहानी है वो मैंने आप लोगों को बता दी। अगर इसके अंदर कोई भी डेवलपमेंट होगा, कोई और इन्फॉर्मेशन है, कोई लीक आएगा, डेफिनेटली मैं आपको वीडियो बना के या इस तरीके से आपको कहीं ना कहीं से इन्फॉर्म तो कर ही दूंगा कि हाँ क्या चीज़ें हो रही हैं। लेकिन अभी के समय लीक्स, और सच बताऊँ ना, लीक्स गैदर कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम होता है। लोग आसानी से मुंह खोलते नहीं, काफ़ी सारे लोगों ने एम्बार्गो डॉक्यूमेंट साइन कर रखा और उससे सब लोग डरते हैं, तो बहुत मुश्किल होती है। फिर भी कोशिश करते रहेंगे आप लोग के लिए, देखते हैं आगे चल के कोई और इन्फॉर्मेशन निकलती है कि नहीं निकलती। और इसी के साथ ही बात करें तो जो iQOO कंपनी है, शायद वो अपने आने वाले समय में दो फ़ोन को इंडिया में लॉन्च कर सकते हैं। इनके कुछ मॉडल नंबर्स भी सर्टिफिकेशन वगैरह में पकड़े गए हैं, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन निकल के आई। लग रहा है कि iQOO 7 और iQOO Neo 5, iQOO 7 तो स्नैपड्रैगन 888 वाला फ़ोन होने वाले, लेकिन iQOO Neo 5 जो होगा वो शायद आपका स्नैपड्रैगन 870 वाला फ़ोन हो, जिसमें 66 वॉट की चार्जिंग देखने को मिलेगी। ये फ़ोन भी BIS सर्टिफिकेशन में तो अभी पकड़ा नहीं है, गीक बेंच में पकड़ा गया, BIS में शायद पकड़ा जाएगा, लेकिन F3C लिस्टिंग होती है वहाँ पे कंफर्म हो गया है। इसके मॉडल नंबर वगैरह कंफर्म हो गया कि I2012 होने वाला है। तो हाँ, आपको किस टाइप की कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, देखते क्या देखने को मिलेगा। अभी इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें, iQOO Neo 5 की स्नैपड्रैगन 870, 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले, 66 वॉट की चार्जिंग, एक one twenty G B internal memory और Android 11 with Origin OS, Origin OS याद रखना, ओरिजिन OS के साथ ये चीज़ देखने को मिलेगी। तो हाँ, ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं, देखते हैं किस कीमत पे आते हैं। उम्मीद है कि iQOO है ना, साल भर तो होने ही वाला उसे, क्या वो अपना कोई फ़ोन लॉन्च करते कि नहीं करते, देखते हैं आने वाले टाइम में क्या कहानी रहती है। और इसी के साथ ही सैमसंग की तरफ से काफ़ी कमाल की खबर आई है, वो ये है कि सैमसंग के मेजॉरिटी फ़ोन जो 2019 के बाद बिके हैं, सबको 4 साल तक सिक्योरिटी पैचेस के अपडेट मिलेंगे। ये एग्जैक्टली गूगल और एंड्रॉयड वन प्रोग्राम से भी ज़्यादा है। गूगल 3 साल का सिक्योरिटी पैचेस के जो अपडेट होते हैं ना वो प्रॉमिस करती है, लेकिन ये तो उससे भी ज़्यादा है। और सबसे अच्छी बात यह कि काफ़ी सारे फ़ोन्स को मिलेगा, मतलब Fold series, flagship series, S series, note series तो है ही, यहाँ पे ई सीरीज़ के काफ़ी सारे फ़ोन है, एम सीरीज़ के फ़ोन है और गैलेक्सी टैब सीरीज़ जो टैब होता है ना वो भी देखने को मिल रहा है। बस जो नया लेटेस्ट एफ सिक्सटी टू आया वो उन्होंने अभी मेंशन नहीं किया, लेकिन मेरे को लगता है कि वो भी इस लिस्ट में ऐड हो ही जाएगा। लेकिन हाँ, 2019 के बाद के जितने भी फ़ोन्स लॉन्च हुए हैं सबके अंदर आने वाले चार साल तक आपको सिक्योरिटी पैचेस के अपडेट मिलेंगे। ये काफ़ी अच्छा काम किया है सैमसंग ने यहाँ पे। तो हाँ, यहाँ पे जो अच्छा काम किया तो वो हमने आपको बताया। बस ये है कि बाकी सारी जो कंपनीज है ना वो भी काम करे और सिक्योरिटी पैचेस के अपडेट दे, एंड्रॉयड वर्जन के अपडेट दे, और जो अपडेट होता है ना वो टाइम पे प्रोवाइड करे। कंपनियाँ टाइम पे अपडेट प्रोवाइड नहीं करती और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम लगती है। खैर चलिए इस बात को जाने देते हैं, चलिए बात करते हैं आप जाते आते आप लोग कुछ कमेंट्स के बारे में। तो यहाँ आज मिस्टीरियस जीटीए गेमर का काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल है, पूछ रही है what is high res audio and why mobile company से that our smartphone support high res audio, what is the benefits. देखो, हाई रेजोल्यूशन ऑडियो एक अनकम्प्रेस्ड फाइल होती है जिसके अंदर म्यूजिक को जो हाई डेप्थ होता है, हाई बिटरेट होता है, उसके अंदर उसे रिकॉर्ड किया जाता है। ये अलग अलग फाइल फॉर्मेट में आता है। एक फ्लैक होता है वो काफ़ी फेमस रहता है, इसमें आपको देखने को मिलता है। जो आप एम पी थ्री जनरली सुनते हो वो एक कंप्रेस्ड वर्जन होता है। तो हाँ, हाई रेज ऑडियो का मतलब ये है कि जो डिकोड होगा, जो फ़ोन होगा, वो इन फ्लैक वाली जो हाई रेज ऑडियो फाइल्स होंगी उनको सपोर्ट करेगा और उनको प्रोवाइड करेगा आपके स्पीकर के थ्रू या हेडफोन जैक के अंदर अगर आप कोई ईयरफोन लगाओगे तो उसके थ्रू आप जो सपोर्ट करते हो ना, मतलब सुनना चाहते हो अगर कोई हाई रेज ऑडियो को, तो वो आप उसके अंदर सुन सकते हो। और अगर वायरलेस ईयरफोन है तो आपको वायरलेस हेडफोन या ईयरफोन भी सपोर्ट होना चाहिए हाई रेज ऑडियो का। और उसके बाद इन हाई रेजोल्यूशन जो ऑडियो वगैरह रहता है ना, आप उनको सुन सकते हो। बेसिक कंसेप्ट यही, हाई रेजोल्यूशन की जो ऑडियो फाइलें रहती है ना उनको रीड करने के लिए बनाया जाता है। प्रैक्टिकली थोड़ा बहुत ही इंप्रूवमेंट करता है, साउंड वगैरह में इक्वलाइजेशन वगैरह के ऑप्शन आ जाते हैं सेटिंग्स वगैरह के अंदर, तो हाँ थोड़ी बहुत साउंड वगैरह इंप्रूव कर सकते हो। हाई रेज ऑडियो है और हेडफोन जैक है तो कई बार होता है कि हेडफोन जैक से आपको कई बार अच्छा आउटपुट देखने को मिलता है, क्योंकि कई बार हाई रेज ऑडियो के लिए ये लोग डेडिकेटेड कोई डैक को इंप्लीमेंट करते हैं जिससे ऑडियो की quality via headphone jack improve हो जाती है। तो काफ़ी सारे फ़ोन्स देखे थे जिनसे इसमें इंप्रूवमेंट वगैरह पड़ता है। तो हाँ, इस तरीके से कहानी चलती है। ज़्यादातर लोग जो 90% लोग हैं ना वो हाई रेज ऑडियो सुनते भी नहीं है, नॉर्मली सुनते हैं, इसलिए उन्हें कोई ऐसा बड़ा भारी फ़र्क पता चलता नहीं है। और शायद ये सर्टिफिकेशन वगैरह कुछ रहता है और एक मार्केटिंग टर्म मिल गया उन्हें, इसलिए शायद इसे यूज़ करते हैं। मतलब बेनिफिट तो है, अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हो कर सकते हो, बस यूज़ करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड और मुश्किल है। इसके लिए आपको लॉसलेस वाली हाई रेज ऑडियो फाइल्स की ज़रूरत पड़ेगी अगर आप फ़ोन के अंदर सुनना चाहते हो तो। तो दोस्तों आज के शो में बस इतना ही, यहाँ पे बात हो जाती है। वैसे ऐसे ही आप लोगों का अगर कोई सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आपको जो पूछना है पूछ सकते हैं। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.